नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं आदर्श। एक बार फिर से आप सभी का CUET INDIA पर हार्दिक स्वागत है। साथियों, जैसा कि हम लोगों ने बातचीत अब तक हिंदी साहित्य पे किया है, जिसमें हिंदी साहित्य के इतिहास, लेखन, काल विभाजन, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, और हम लोगों ने निबंध पे बातचीत किया है, कहानी पर। आज हम बात करेंगे हिंदी साहित्य के एक नए टॉपिक पर, नाटक विधा पर, जो कि हर एग्जाम में इससे दो चार क्वेश्चन बनना तय होता है। और खासकर नाटक के इतिहास को पढ़ने से पहले हम नाटक की पृष्ठभूमि को देखेंगे कि कौन से विद्वानों ने नाटक को क्या क्या माना है, या कौन से विद्वान से भरत मुनि आते हैं तो क्या कहे हैं इस पे। उसके बाद हम हम लोग क्या करेंगे, नाटक के इतिहास पे बातचीत करेंगे। तो आइए सबसे हम नाटक टॉपिक पर चलते हैं। क्या टॉपिक है भाई आज का, एक नया टॉपिक क्या है, तो नाटक। ठीक है, ध्यान दें कि भरत मुनि के अनुसार, भरत मुनि से अनुसार ये बहता नहीं भाई, ब्राह्मण होगा, ब्राह्मण, ब्रह्मा ने, सॉरी ब्रह्मा होगा। क्या है भाई, ब्रह्मा ने, ध्यान दीजिएगा, क्या है कि भरत मुनि के अनुसार ब्रह्मा ने ऋग्वेद से पाठ्य लिया। क्या लिया भाई, मीन्स नाट्य क्या क्या किया कि ऋग्वेद से पाठ्य लिया और सामवेद से गीत लिया। ठीक है, यजुर्वेद से अभिनय अभिनय लिया तथा अथर्ववेद से रस तत्व लेकर नाट्य वेद नामक पंचम वेद की रचना की। क्लियर है? मीन्स कहने का मतलब है कि हमारे वैदिक संस्कृति में या बात करें तो वेदों की संख्या कितनी है, तो चार वेद हैं, आप भी जानते हैं, सब जानते हैं। कौन कौन सा भाई, ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है और अथर्ववेद है। क्लियर है? लेकिन भरत मुनि ने कहा, भरत मुनि के अनुसार कहा है, भरत मुनि ने एक पंचम वेद का स्थापना किया है, जिसका नाम क्या भाई, नाट्य वेद नामक पंचम वेद की स्थापना किया है। क्या लिया है भाई, उनके अनुसार ब्रह्मा ने क्या लिया है, और ये पांचवा वेद क्या है, कोई अलग से नहीं है, इन्हीं चारों वेदों का कहें तो मिश्रण होगा। क्या है कि ब्रह्मा ने ऋग्वेद से भाई पाठ्य को ले लिया है, ठीक है, और सामवेद से गीत को ले लिया है, क्लियर है, और यजुर्वेद से अभिनय को ले लिया है तथा अथर्ववेद से रस तत्व ले लिया है, और इसको लेकर नाट्य वेद नामक पंचम वेद की रचना किया है। तो साथियों यहाँ तक क्लियर है, पॉइंट क्लियर है, ठीक है। आइए अगले पॉइंट पर। भारतीय नाट्य शास्त्र में रूपक के दस भेद माने गए हैं। क्या माने गए भाई, भारतीय नाट्य शास्त्र में रूपक के दस भेद माने गए हैं। अब कौन कौन से, इतना याद रखिए, कितने भेद हैं भाई, दस भेद हैं। कौन कौन से, पहला क्या है, नाटक है, प्रकरण है, भाण है, प्रश्न, डिम, व्यायोग, समूहकार, बीथी, अंक और इहामृग, ये दस रूपक माने गए हैं। क्लियर है, ठीक है। आगे देखिए, भारतीय साहित्य शास्त्र में नाटक के तीन तत्व माने गए हैं। क्या भाई, कि भारतीय साहित्य शास्त्र में नाटक के तीन तत्व माने गए हैं। पहला वस्तु, बोले तो वस्तु या जिसे यानक नहीं बोलते हैं भाई, कथानक बोलते हैं, ठीक है। और दूसरा नेता कह लें या पात्र, या इसी को हम चरित्र चित्रण भी कहते हैं। और तीसरा रस। एक क्या है भाई, भारतीय साहित्य शास्त्र में नाटक के तीन तत्व, मीन्स अपने वहां के भारतीय साहित्य शास्त्र में नाटक के तीन अंग माने गए हैं। कौन कौन से? तो वस्तु या कथानक, दूसरा नेता या पात्र कह लें या चरित्र चित्रण कर लें, और तीसरा क्या है, रस। लेकिन हम ध्यान दें अगले पॉइंट पे, पाश्चात्य से एक क्या था भाई, भारतीय साहित्य शास्त्र के अनुसार तीन भाग थे, लेकिन पाश्चात्य साहित्य शास्त्र में नाटक के छह तत्व माने गए हैं। भारतीय साहित्य शास्त्र में तीन तत्व माने गए हैं, फटाफट ध्यान रखेंगे भाई। और पाश्चात्य साहित्य शास्त्र में कितने तत्व माने गए हैं? तो छह तत्व माने गए हैं। इसमें पहला क्या है, वस्तु, दूसरा पात्र या चरित्र चित्रण, तीसरा कथोपकथन, कथोपकथन देख ले भाई वहां थोड़ा सा दिख नहीं रहा होगा आपको, कथोप कथोपकथन, चौथा देशकाल, पांचवा उद्देश्य और छठा शैली, जो कि यही आजकल हम यूज भी करते हैं पाश्चात्य साहित्य शास्त्र का। क्लियर है यहां तक पॉइंट? ओके ठीक है, आइए आगे चलते हैं। अगला पॉइंट क्या कहता है भाई, इसे ध्यान दें। नाट्य प्रयोग संवाद के आधार पर क्या के, क्या भाई क्या है, क्या है कि नाट्य प्रयोग संवाद के आधार पर नाटक के तीन भेद हैं। क्या भाई, नाटक के तीन, क्या नाट्य प्रयोग संवाद के आधार पर नाटक के तीन भेद हैं। पहला है सर्वश्राव्य, दूसरा अश्राव्य और तीसरा नियत श्राव्य। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। लोक वृत्ति की दृष्टि से कथानक के तीन प्रकार हैं। भाई क्या है कि लोक वृत्ति की दृष्टि से क्या है, कथानक के तीन प्रकार हैं। पहला क्या है भाई, प्रख्यात, दूसरा उत्पाद और तीसरा मिश्र है। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। कथा विन्यास के, कथा विन्यास के, कथा विन्यास का मतलब कहने का मतलब यह है, कोई एक कथा है और उस कथा का दो, दो भागों में कहने या विन्यास बोले तो अलग कर लेना। ठीक है, विन्यास के तीन आधार हैं। मीन्स पूरी कथा की समाप्ति होती है वो तीन आधारों पे समाप्ति होती है। इसके अनुसार कथा विन्यास के तीन आधार क्या है, एक कार्यावस्था होती है, दूसरा अर्थ प्रकृति होती है और तीसरा क्या होती है भाई, संधि होती है, मीन्स जुड़ाव। ठीक है, आगे ध्यान दे। कार्यावस्था कार्य की सिद्धि के लिए क्या है भाई, कार्यावस्था कार्य की सिद्धि के लिए नायक की मानसिक दशा को ध्यान में रखते हुए समस्त कथानक के विकास को पांच अवस्थाओं में विभाजित किया है। ध्यान देंगे, मीन्स कार्यावस्था के पांच भाग होते हैं। एक लाइन में कहें तो कार्यावस्था के कथा विन्यास के आधार पर तीन भाग, कार्यावस्था, अर्थ प्रकृति और संधि। इसमें कार्यावस्था के मुख्यतम बात करें तो पांच भाग होते हैं।
ध्यान दें, लेकिन पूरी थ्योरी क्या है? कार्यावस्था कार्य की सिद्धि के लिए नायक की मानसिक दशा को ध्यान में रखते हुए समस्त कथानक के विकास को पांच अवस्थाओं में विभाजित किया है। और क्या है भाई? पहला प्रारंभ है, फिर उसके बाद से प्रयत्न है, तीसरा प्रत्याशा है, चौथा नियताप्ति है और पांचवा फलागम है। मीन्स फलागम, फलागम कहने का मतलब है फल की पूर्ति। क्लियर है यहां तक? ओके, ठीक है। अगले पॉइंट पर आइए। अगला पॉइंट क्या है भाई, जरा इसे ध्यान दीजिए। नाटक में फल रूप प्रयोजन की सिद्धि के लिए मिलकर व्यापार करने वाली अनेक अवान्तर घटनाएं, अवान्तर घटनाएं या प्रकृतियां कहलाती हैं। कह रहे हैं कि नाटक में फल रूप में प्रयोग सिद्धि के लिए मिलकर व्यापार करने वाली अनेक अवान्तर घटनाएं चलती हैं, ठीक है, और इनकी संख्या पांच मानी गई है भाई। ध्यान दे, फल रूप में प्रयोग की जाने वाली मिलकर व्यापार करने वाली अनेक अवान्तर घटनाएं चलती हैं और इनकी संख्या पांच है। ये इंपॉर्टेंट है भाई, ये बार बार क्रम लगाने के लिए ही पूछा जा सकता है या पूछा जा सकता है निम्नलिखित में से कौन नहीं है। तो क्या है? बीज, बिंदु, पताका, प्रकरी और कार, ये पांच हैं, इसे ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये बार बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। क्या भाई? पहला बीज बिंदु पताका, क्या है? बीज बिंदु पताका, बीज बिंदु पताका, प्रकृति और कार्य। क्लियर है? फटाफट आइए आगे भाई। एक प्रयोजन से संबंधित कथा वस्तु को दूसरे प्रयोजन से संबंधित कथा वस्तु के अंश से संबद्ध करने की कला की संधि कहते हैं और संधि के पांच रूप हैं। ध्यान, ध्यान दे फिर से भाई कि एक प्रयोजन से संबंधित कथा वस्तु को दूसरे प्रयोजन से संबंधित कथा वस्तु के अंश के का साथ संबंध कर देने की कला जो है वो संधि। संधि का मतलब क्या होता है भाई? जुड़ाव। आप लोगों ने पढ़ा होगा जो भी जो संधि की परिभाषा है कि जहां दो वर्णों के आपस में मेल हो, तो मीन्स यही चीज यहाँ भी है। एक, एक प्रयोजन से संबंधित कथा वस्तु दूसरे प्रयोजन से संबंधित कथा वस्तु के अंश के साथ संबंध कर देना ही संधि है। क्लियर है? ठीक है। संधि के पांच रूप हैं। पहला है मुख, दूसरा है प्रतिमुख, तीसरा है गर्भ, चौथा है विमर्श या अवमर्शक और पांचवा क्या है भाई? निर्वहर है। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। भारतीय आचार्यों ने नायक नेता के चार प्रकार बताए हैं। क्या कहे? भारतीय आचार्यों ने नायक नेता के चार प्रकार बताए हैं। पहला क्या है? धीरोदात्त। क्या है? धीरोदात्त। दूसरा क्या है? धीर प्रशांत। क्या है भाई? धीर प्रशांत। तीसरा क्या है? धीर ललित। और चौथा धीरोदात्त।
चार प्रकार नेता बताए भाई, नेता के एक जो नायक होता है या नेता धीरोदात्त होता है, धीर प्रशांत और धीर ललित और धीरोदत्त होते हैं। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। कथा वस्तु के विकास के पांच सोपान होते हैं। मीन्स किसी कथा वस्तु का जो विकास होता है वो पांच अवस्थाओं में होता है। पहला प्रस्तावना उसका सबसे पहले होता है, फिर प्रस्तावना के बाद उसमें क्या काम होता है उस कार्य का विकास होता है, फिर जब विकास होता है, विकास के दौरान उस कार्य को करते समय हमें किस समस्याओं का चुनौतियां करना, किस समस्याओं का सामना करना पड़ा, या कह ले संघर्ष की चरम सीमा में हम कौन सी संघर्ष कर रहे हैं, और उसके बाद से संघर्ष के बाद जब नियति होती है और फिर कार्य की समाप्ति हो जाती है। क्लियर है? ठीक है, सब कुछ ठीक तो चल रहा है दोस्त, समझ में आ रहा है एक एक पॉइंट? ओके ठीक है, आइए आगे चलते हैं। अगला पॉइंट क्या भाई, रंगमंच। नाटक में आप लोग जानते हैं जब नाटक होगा भाई तो रंगमंच ही होगा। अब बात कर लें कि रंगमंच के लिए नाटक होता है या नाटक रंगमंच के लिए होता है, फटाफट इसका जवाब आप हमें देंगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। क्या है रंगमंच? ठीक है, कि नाट्य की योजना में प्रभावपूर्ण अभिनय के लिए सुव्यवस्थित अभिनय स्थल को रंगशाला या नाट्य मंडप कहते हैं। मीन्स हम कह लें नाट्य की योजना में जब हम नाटक कर रहे हैं उसमें हम प्रभावपूर्ण अभिनय के लिए कि मतलब प्रभावपूर्ण अच्छा तरीके से अभिनय हो के लिए सुव्यवस्थित जो अभिनय स्थल होता है जहां पे नाटक खेला जाता है उसे रंगशाला या नाट्य मंडप कहते हैं। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दे। भरत मुनि ने तीन प्रकार के नाट्य मंडपों या जिसे प्रेक्षागृह कहते हैं का उल्लेख किया है। मीन्स तीन तरह के नाट्य मंडप का उल्लेख किया है। पहला क्या है विकृष्ट, जो कि आयताकार होता है। क्या है भाई? आयताकार होता है। दूसरा है चतुरस्र, बोले तो वर्गाकार होता है। क्या होता है भाई? वर्गाकार। और तीसरा है त्रयस होगा, त्रयस बोले तो तिकोना होगा। क्लियर है? ए होता है। क्लियर है? ओके ठीक है, आइए अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट क्या है भाई? अब हम बात करेंगे नाट्य साहित्य। अब तक हमने नाट्य के पृष्ठभूमि को देखा, अब हम बात करेंगे नाट्य साहित्य पर। ठीक है, अब भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपने पिता गोपाल चंद्र गिरधर दास द्वारा लिखित नहुष नाटक, क्या है भाई? नहुष नाटक, जो कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में, अठारह सौ सत्तावन, 1857 में हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक माना है। क्या क्या है? भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपने पिता गोपाल चंद्र गिरधर दास द्वारा लिखित हिंदी में नहुष नाटक, जो कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में लिखा गया, ये पहला नाटक है। क्लियर है? और प्रथम मौलिक नाटक भी माना है। आगे ध्यान दें, कुछ विद्वान रीवा नरेश विश्वनाथ सिंह द्वारा आनंद रघुनंदन, जो कि अठारह सौ तिरालीस से 45 के मध्य हिंदी, हिंदी को प्रथम मौलिक नाटक माना है। हिंदी को प्रथम मौलिक नाटक माना है। ठीक है भाई, ओके, ध्यान दें। अगला पॉइंट, भारतेंदु जी ने राजा लक्ष्मण सिंह कृत शकुंतला नाटक, क्या भाई? भारतेंदु जी ने भारतेंदु जी ने राजा लक्ष्मण सिंह कृत शकुंतला नाटक को हिंदी का दूसरा और स्वयं का विद्या सुंदर, क्या भाई, स्वयं का विद्या सुंदर को तीसरा तथा श्री निवास दास द्वारा कृत तप्ता संवरण को चौथा नाटक माना है। मीन्स कहने का मतलब क्या है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपने पिता गोपाल चंद गिरधर दास द्वारा रचित नहुष को हिंदी का पहला नाटक माना है और राजा लक्ष्मण सिंह की शकुंतला को दूसरा नाटक माना है और स्वयं के द्वारा लिखित विद्या सुंदर को तीसरा नाटक माना है और श्री निवास दास, लाला निवास दास नहीं भाई, श्री निवास, हाँ वही है, ठीक है, गोपाल चंद तो उनके पिता हैं। और ये क्या है, श्री निवास दास कृत तप्ता संवरण को हिंदी का चौथा नाटक माना है। क्लियर है भाई यहाँ तक पॉइंट, सब कुछ बढ़िया है, पॉइंट समझ में आ रहा है? चलिए ठीक है, ओके, आते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट क्या है भाई, जरा इसे ध्यान दें। भारतेंदु कृत वैदिक हिंसा हिंसा न भवती, क्या है, वैदिक हिंसा हिंसा न भवती में पाखंडी, मांसाहारी पुरोहितों, शैवों और वैष्णवों पर वैष्णव पर व्यंग किया गया है। किसमें, वैदिक हिंसा हिंसा न भवती में। आगे ध्यान दें, विशसस्य विस्मौषधम, विशसस्य विस्मौषधम राष्ट्रभक्ति परक नाटक है। क्लियर है? आगे ध्यान दें, प्रेम जोगनी में तत्कालीन काशी का यथार्थ चित्रण तथा यात्रियों को फंसाने वाले पंडे की धूर्तता है, पूर्तता नहीं है, पंडे की धूर्तता चित्रित की गई। मीन्स जो भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रेम जोगनी नाटक है, इसमें तत्कालीन काशी का यथार्थ चित्रण किया गया है और जो यात्री बाहर से आते हैं उनको फंसाने वाले जो पंडे होते हैं उनके धूर्तता का चित्रण किया गया है। ठीक है, आगे ध्यान दें, भारत दुर्दशा, भारत दुर्दशा में प्रतीकात्मक शैली में भारत के प्राचीन गौरव और वर्तमान की दुर्दशा का यथार्थ चित्रण किया गया। जाहिर सी बात है, नाम क्या है, भारत दुर्दशा, तो प्राचीन का गौरव और वर्तमान की जो देश की दुर्दशा है उस पर उसका यथार्थ चित्रण इस नाटक में किया गया है। क्लियर है भाई यहाँ तक? आप नोट्स बनाते चलें, एक एक पॉइंट को समझते चलें, सब कुछ तो ठीक है दोस्त? ओके ठीक है, आते हैं अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट क्या भाई, फटाफट इसे ध्यान दें, बताएं चीजें समझ में आ रही है, कोई ऐसा पॉइंट नहीं जिसे आपको नहीं समझ में आ रहा है भाई। अगर सब कुछ अच्छा चल रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें दोस्तों के साथ। ठीक है, ध्यान दें, क्या है कि अंधेर नगरी, अंधेर नगरी एक प्रश्न है और इसमें अयोग्य शासक की मूर्खतापूर्ण नीतियों, क्या है भाई, इसमें अयोग्य शासक की मूर्खतापूर्ण नीतियों और उनसे उत्पन्न समस्याओं को व्यंग्यात्मक शैली में प्रस्तुत किया गया है। भाई क्या है, उनसे उत्पन्न समस्याओं को व्यंग्यात्मक शैली में प्रस्तुत किया गया है। अगला क्या है, सत्य हरिश्चंद्र की मौलिकता के संबंध में विद्वान।
विवाद है, अतः यह अर्धमौलिक नाटक कहा जाता है। मिस भारतेंदु का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, भारतेंदु का कौन सा ऐसा नाटक है जो अर्धमौलिक है या कह लें विवादों से घिरा हुआ है, तो जिसका नाम ही सत्य हरिश्चंद्र। नाम तो नाम से क्लियर है भाई, नहीं ये तो विवाद से बिल्कुल नहीं घिरा होगा सत्य हरिश्चंद्र, लेकिन नहीं भाई आपको ध्यान रखना है ये विवादों से घिरा हुआ है और इसलिए इसे अर्धमौलिक नाटक कहते हैं। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। इसके अतिरिक्त भारत जननी, नील देवी, विद्या सुंदर, मुद्रा राक्षस, ये सभी भारतेंदु के नाटक हैं। ठीक है, आगे ध्यान दें। दुर्लभ बम्ब नहीं भाई, दुर्लभ दुर्लभ बंधु है। दुर्लभ बंधु शेक्सपियर के मर्चेंट ऑफ वेनिस का अनुवाद है। मिस दुर्लभ बंधु भी भारतेंदु हरिश्चंद्र का है, ध्यान रखिएगा, जो कि शेक्सपियर के मर्चेंट ऑफ वेनिस का अनुवाद है। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। लक्ष्मी नारायण मिश्र, क्या है भाई? लक्ष्मी नारायण मिश्र ने भारतेंदु हरिश्चंद्र की आधार पर आधार मानकर कवि भारतेंदु नामक नाटक की रचना की है। मीन्स हम कह लें कि लक्ष्मी नारायण मिश्र ने भारतेंदु को आधार मानकर कवि भारतेंदु नामक नाटक की रचना किसने किया? तो लक्ष्मी नारायण मिश्र ने। क्लियर है? ओके, ठीक है, आइए अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट क्या है भाई, जरा इसे ध्यान दें। सब कुछ ठीक तो चल रहा है दोस्त? ओके, आ जाइए फिर फटाफट, सांस लीजिए, पानी पीजिए, फिर आ जाइए स्क्रीन पर। क्या है कि डॉक्टर रामविलास शर्मा, डॉक्टर रामविलास शर्मा ने चंद्रावली को भारतेंदु की आत्मा का प्रतिरूप कहा है। क्या कहा भाई? डॉक्टर रामविलास शर्मा ने भारतेंदु को जो एक नाटक चंद्रावली है उसे क्या कहे? भारतेंदु के आत्मा का प्रतिरूप है। क्या भाई? ये भारतेंदु के आत्मा का प्रतिरूप है। क्लियर है? ठीक है, तो ध्यान दें। अगला पॉइंट क्या है? पंडित शीतला प्रसाद त्रिपाठी, पंडित शीतला प्रसाद त्रिपाठी की जानकी मंगल, जो कि अठारह सौ अड़सठ में लिखा गया, ये हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक है, अभिनीत नाटक है। इसमें स्वयं भारतेंदु ने लक्ष्मण की भूमिका अदा की है। भाई ध्यान देंगे, हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक तो नहुष है, लेकिन प्रथम अभिनीत नाटक, अभिनीत कहने का मतलब जिसे मंच पर खेला गया, सबसे पहला कौन सा नाटक है? तो जानकी मंगल, जिसके लेखक कौन है? पंडित शीतला प्रसाद त्रिपाठी। कब हुआ? अठारह सौ अड़सठ। हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक है और इसमें भारतेंदु ने स्वयं क्या किया भाई? तो लक्ष्मण की भूमिका अदा की है। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। भारतेंदु की प्रेरणा से काशी में नेशनल थिएटर नहीं, नेशनल थिएटर होगा। क्या है भाई?
भारतेंदु की प्रेरणा से काशी में नेशनल थिएटर और प्रयाग में, प्रयोग ने प्रयाग में आर्य नाट्य सभा और कानपुर में हिंदी रंगमंच की स्थापना हुई। तो भारतेंदु की प्रेरणा से काशी में क्या हुआ भाई? नेशनल थिएटर की स्थापना हुई, प्रयाग में आर्य नाट्य सभा की स्थापना हुई और कानपुर में हिंदी रंगमंच की स्थापना हुई। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। देवाक्षर चरित्र, देवाक्षर चरित्र पंडित रविदत्त शुक्ल द्वारा रचित प्रहसन है, जिसमें उर्दू लिपि में, जिसमें उर्दू लिपि की गड़बड़ी के अत्यंत विनोदपूर्ण दृश्य चित्रित किया गया है। मिस देवाक्षर चरित्र में पंडित रविदत्त शुक्ल द्वारा रचित एक प्रश्न है जिसमें उर्दू लिपि की गड़बड़ी का चित्रण किया गया है। क्लियर है? ठीक है, आगे आइए। अगला पॉइंट क्या है भाई, जरा इसे ध्यान दें। लाला श्रीनिवास दास, क्या है भाई? लाला श्रीनिवास द्वारा रचित रणधीर प्रेम मोहिनी, क्या है भाई? रणधीर प्रेम मोहिनी है। यह हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक है। लाला श्रीनिवास दास द्वारा रणधीर प्रेम मोहिनी हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक है। ठीक है, अगला है पंडित केशव भट्ट ने सामान्य दैनिक जीवन को लेकर सज्जाद शंभू, केशव प्रसाद भट्ट ने क्या किया भाई? सामान्य दैनिक जीवन को लेकर सज्जाद शंभुल और शमशाद शौसन, शमशाद शौसन नामक नाटकों की रचना की है। क्लियर है? आगे ध्यान दें। किशोरीलाल गोस्वामी, किशोरीलाल गोस्वामी कृत मयंक मंजरी श्रृंगार और क्या भाई? किशोरीलाल गोस्वामी कृत मयंक मंजरी श्रृंगार और वीर रस प्रधान यह नाटक है। ठीक है, इस नाटक का उद्देश्य क्या है? सामाजिक सुधार और नारी स्वतंत्रता। क्लियर है क्या भाई? किशोरीलाल गोस्वामी का जो नाटक है मयंक मंजरी, यह श्रृंगार और वीर रस प्रधान नाटक है और इस नाटक का उद्देश्य क्या है? सामाजिक सुधार और नारी की स्वतंत्रता। किसका भाई? तो मयंक मंजरी का। क्लियर है? ठीक है, आगे आइए। पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी ने नाट्य सिद्धांतों के आधार पर नाट्य शास्त्र नामक ग्रंथ लिख की रचना की है। मीन्स नाट्य सिद्धांतों के आधार पर नाट्य शास्त्र नामक ग्रंथ की रचना किसने की है? तो पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। क्लियर है दोस्त? ओके, सब कुछ ठीक तो चल रहा है, सब कुछ अच्छा है, समझ में आ रहा है एक एक पॉइंट तो आप नोट्स करते चलें। ठीक है, आइए आगे चलते हैं, फटाफट आइए दोस्त। आगे क्या है जरा आगे ध्यान दें। आगे क्या कहता है कि आगे क्या कहता है भाई, इसे ध्यान दें।
जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद का प्रथम नाटक सज्जन। क्या है भाई? जयशंकर प्रसाद का प्रथम नाटक सज्जन, जो कि 1910 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। क्या हुआ? 1910 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और इसमें गीतों का आधिक्य, गीतों का आधिक्य है, वार्तालाप में शायरी का प्रयोग किया गया है और शैली में पारसी नाटकों का प्रयोग इसमें ज्यादा है, मीन्स प्रभाव है। कह लें जयशंकर प्रसाद का सज्जन नाटक जो 1910 में प्रकाशित हुआ और इसमें क्या है भाई, गीतों का मतलब गीतों का प्रयोग ज्यादा है, वार्तालाप का प्रयोग, वार्तालाप में शायरी का बहुत ज्यादा प्रयोग हुआ है, शैली में पारसी नाटकों का या पारसी नाटकों का प्रभाव ज्यादा है। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद के करुणालय में वैदिक काल, करुणालय में वैदिक काल का, सज्जन में जो सज्जन नाटक है इसमें महाभारत काल का, और जन्मेजय का नाग यज्ञ में उपनिषद काल का, अजात शत्रु में बौद्ध काल का, विशाख में बौद्धों के पतन काल का, चंद्रगुप्त में यूनानियों का आक्रमण और स्कंदगुप्त में हिरण हूण होगा। स्कंदगुप्त में हूण, हूणों के ऐतिहासिक चित्र है। मीन्स जयशंकर प्रसाद के यहाँ पर आपको कितने नाटक मिल गए और उन नाटकों में किन के वर्णन है भाई, ध्यान से देखें। यहाँ से पूछने के एक क्वेश्चन चांस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इस थ्योरी को कर लें तीन चार लाइन को, एक बार फिर से समझें इसे। क्या है? जयशंकर प्रसाद के करुणालय एक नाटक है, क्लियर है, इसमें वैदिक काल का वर्णन किया गया है। करुणालय में वैदिक काल का वर्णन किया गया है, क्लियर है। आगे ध्यान दें, सज्जन में, सज्जन में जो नाटक है 1910 में लिखा गया, महाभारत काल का वर्णन किया गया है, ठीक है। आगे ध्यान दें, जन्मेजय का नाग यज्ञ ये भी किसका है? तो जयशंकर प्रसाद का। इसमें क्या वर्णन है? तो उपनिषद काल का वर्णन है, क्लियर है, ठीक है, उपनिषद काल का वर्णन है, ठीक है, उपनिषद काल का वर्णन है। अजात शत्रु में बौद्ध काल का वर्णन है, क्या भाई? बौद्ध काल का, ठीक है। विशाख में बौद्धों के का पतन का वर्णन है और चंद्रगुप्त में यूनानियों का, क्या है भाई? चंद्रगुप्त में यूनानियों का आक्रमण का वर्णन है। और स्कंदगुप्त मोस्ट इंपॉर्टेंट हूणों का ऐतिहासिक चित्रण किया गया है। यहाँ तक आपको समझ में आया? ओके, ठीक है। अगला पॉइंट ध्यान दें, करुणालय, करुणालय हिंदी का प्रथम गीत नाट्य है। करुणालय हिंदी का प्रथम गीत नाट्य है। और जय शब्द प्रसाद नहीं भाई, जयशंकर प्रसाद होगा। क्या है? तो जयशंकर प्रसाद। करुणालय हिंदी का प्रथम गीत नाट्य है, ठीक है। और जयशंकर प्रसाद जी ने राज्यश्री को प्रथम ऐतिहासिक रूपक कहा है, राज्यश्री को प्रथम ऐतिहासिक रूपक कहा है। क्लियर है यहाँ तक भाई? एक एक पॉइंट समझ में आया? इसे आप नोट्स जरूर कर लें, स्क्रीनशॉट कर लें, यहाँ से एक क्वेश्चन बनने का पूरा उम्मीद है, ठीक है। आगे आइए, अगला पॉइंट ध्यान दीजिए भाई। अगला पॉइंट क्या कहता है?
विशाख का कथानक कल्हड़ की राजतरंगिणी, देखिए एक रचना का कल्हड़ का राजतरंगिणी किसका है मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो कल्हड़ का। तो विशाख का कथानक कल्हड़ की राजतरंगिणी के आरंभिक अंश पर, आरंभिक अंश पर क्या है भाई, तो आधारित है। क्लियर है, ठीक है। जयशंकर प्रसाद की सर्वाधिक प्रौढ़ नाट्य रचना, जयशंकर प्रसाद की सर्वाधिक प्रौढ़ नाट्य रचना कौन है भाई? स्कंदगुप्त। मीन्स जितने भी नाटकों का रचना किया सबसे अधिक प्रौढ़ता किसमें है, मीन्स अच्छा बात कर लें, अच्छा नाटक कौन है, तो स्कंदगुप्त। प्रसाद जी ने क्या किया, जन्मेजय का नाग यज्ञ में दो विरोधी जातियों आर्य और नागों की संघर्ष चित्रण किया है। मीन्स जन्मेजय के नाग यज्ञ में दो विरोधी जातियों आर्य और नागों का चित्रण किया है, लेकिन सर्वाधिक प्रौढ़ नाट्य कौन है, तो स्कंदगुप्त है। स्कंदगुप्त नहीं बोलते भाई, इसे स्कंदगुप्त बोलते हैं, स्कंद नहीं बोलते हैं, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। आगे ध्यान दे, ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी प्रसाद जी की अंतिम नाट्य कृति है। मीन्स अंतिम नाट्य कृति क्या है जयशंकर प्रसाद की, तो ध्रुव स्वामिनी, यहाँ ध्यान रखिएगा। आगे ध्यान दें, सेठ गोविंद दास, सेठ गोविंद दास कृत शेर शाह में, शेर शाह किसका भाई, तो सेठ गोविंद दास का, ध्यान रखिएगा। शेर शाह में हिंदू मुस्लिम एकता, हिंदू मुस्लिम एकता और मुसलमानों की, मुसलमानों की कौन सी भावना है भाई, राष्ट्रीय भावना लिखा है। क्या लिखा है भाई, तो यहाँ पर ध्यान देखिए, दिख नहीं रहा आपको, राष्ट्रीय भावना है, क्लियर है, ठीक है। सेठ गोविंद दास के शेर शाह में जो शेर शाह नाटक है उसमें हिंदू मुस्लिम एकता का वर्णन है और मुसलमानों की राष्ट्रीय भावना को चित्रित किया, चित्रण किया गया है। क्लियर है, ठीक है। आगे आइए अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट क्या है भाई, जरा इसे ध्यान दें आप। सेठ गोविंद दास कृत ग्रहण और त्याग, ग्रहण और त्याग में गांधीवाद और साम्यवाद में श्रेष्ठतर कौन है, इस प्रश्न को उठाया गया है और इन्हीं का नाटक पाकिस्तान है, गरीबी अमीरी भी है। मीन्स सेठ गोविंद दास का ग्रहण और त्याग नाटक में गांधीवाद और साम्यवाद में श्रेष्ठतर कौन है, कौन ज्यादा उच्च है, बढ़िया है, उसका प्रश्न उठाया गया है और इन्हीं का नाटक पाकिस्तान और गरीबी अमीरी भी नाटक है। किसका भाई, तो सेठ गोविंद दास का। कितने पाकिस्तान पर मजो कमलेश्वर का है, यहाँ पाकिस्तान नाटक की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा, क्लियर है, ठीक है। आगे आइए, हरि कृष्ण प्रेमी, हरि कृष्ण प्रेमी कृत रक्षाबंधन पे मत जाइएगा, यहाँ स्वप्न भंग या नाटक की बात हो रही है, क्लियर है। तो हरि कृष्ण प्रेमी कृत क्या है, स्वप्न भंग में शाहजहां के पुत्र द्वारा हिंदू मुस्लिम एकता, शाहजहां के पुत्र हिंदू मुस्लिम एकता के लिए, शाहजहां के पुत्र के द्वारा हिंदू मुस्लिम एकता के लिए अपना बलिदान करने का चित्रण है, ठीक है। क्या है भाई, हरि कृष्ण प्रेमी कृत जो नाटक है स्वप्न भंग में, वो शाहजहां के पुत्र द्वारा हिंदू मुस्लिम एकता के लिए अपने बलिदान का चित्रण किया गया है, ठीक है। अगला नाटक क्या है, छाया। किसका है भाई, तो हरि कृष्ण प्रेमी का है, ध्यान रखिएगा। छाया में नारी के असमान आत्मसम्मान, नारी के असमान, नारी के आत्मसम्मान की भावना तथा बंधन में वेश्याओं, क्या है भाई? छाया नाटक में ध्यान दें, नारी के आत्मसम्मान की भावना का वर्णन है। छाया किसका है? हरिकृष्ण प्रेमी का। अगला है वेश्याओं के बंधन नाटक। बंधन नाटक ये भी किसका है? हरिकृष्ण प्रेमी का। इसमें वेश्याओं के प्रति सहानुभूति परक दृष्टिकोण अपनाया गया है। किसमें भाई? वेश्याओं के प्रति सहानुभूति परक दृष्टिकोण दृष्टिकोण अपनाया गया है। और अगला नाटक क्या है? रक्षाबंधन, इन्हीं का। किसका? हरिकृष्ण प्रेमी का, सॉरी इन्हीं का नाटक ही है। रक्षाबंधन में मुगल सम्राट हुमायूं द्वारा उनकी धर्म बहन कौन है भाई? कर्मवती की रक्षा का प्रसंग है। मीन्स रक्षाबंधन नाटक में हुमायूं द्वारा उन उसकी धर्म की बहन, सगे बहन नहीं, धर्म की बहन कर्मवती की रक्षा का प्रशंसा किया, मतलब रक्षा का प्रसंग इसमें है, ठीक है। आगे ध्यान दें, ये लिखा है भाई उदय शंकर भट्ट। क्या लिखा है? उदय शंकर भट्ट कृत मुक्तिदूत। पूछा जा सकता है मुक्तिदूत नाटक किसका है भाई, फटाफट आप बताएं तो किसका है? उदय शंकर भट्ट का। फिर से बताएं, मुक्तिदूत किसका है? तो उदय शंकर भट्ट का है। क्लियर है यहाँ तक पॉइंट? एक एक पॉइंट आपको इसमें समझ में आया भाई। कई नाटक आपको मिल गए, कौन कौन से? स्वप्न भंग मिल गया, ठीक है, छाया मिल गया, बंधन मिल गया, और क्या मिल गया भाई? रक्षाबंधन मिल गया। क्लियर है, ठीक है। आगे आते हैं, अगला पॉइंट देखिए क्या कहता है भाई। अगला पॉइंट जरा ध्यान दें, गोविंद बल्लभ पंत। क्या भाई? गोविंद बल्लभ पंत अंगूर की बेटी, मोस्ट इंपॉर्टेंट नाटक, ध्यान रखिए। अंगूर की बेटी किसकी है? तो गोविंद बल्लभ पंत की, एक सामाजिक नाटक है, ठीक है। और अगला गोविंद बल्लभ पंत की है राजमुकुट। राजमुकुट में पन्ना धाय के अभूतपूर्व बलिदान का चित्रण किया गया है। क्या भाई? पन्ना धाय के अभूतपूर्व बलिदान का चित्रण किया गया है, ठीक है। आगे ध्यान दें, सुदर्शन, सुदर्शन कृत ऑनरेरी मजिस्ट्रेट, सुदर्शन कृत ऑनरेरी मजिस्ट्रेट उत्कृष्ट एक प्रश्न है। ऑनरेरी मजिस्ट्रेट किसका भाई? सुदर्शन का, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन ये बन सकता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे ध्यान दें, लक्ष्मी नारायण मिश्र, लक्ष्मी नारायण मिश्र के अधिकतर सामाजिक नाटक बर्नार्ड शाह और इब्सन से प्रभावित हैं। मिस लक्ष्मी नारायण मिश्र के अधिकतर नाटक बर्नार्ड शाह और इब्सन से प्रभावित हैं, ठीक है। इनके ऐतिहासिक नाटक जो हैं संस्कृत नाट्य शैली से युक्त हैं। क्या भाई? इनके जो ऐतिहासिक नाटक हैं किनके? तो लक्ष्मी नारायण मिश्र के नाट्य शैली में संस्कृत नाट्य शैली से युक्त हैं और इनके सभी नाटक तीन अंकों में, मीन्स लक्ष्मी नारायण मिश्र के सभी नाटक तीन अंकों में हैं, ठीक है। कौन तीन अंकों में? अगला इनका नाटक सन्यासी है। सन्यासी में विदेशी शासकों की धोखाधड़ी, सन्यासी नाटक में विदेशी शासकों की धोखाधड़ी स्थितियों का चित्रण है, ठीक है। अगला नाटक इंपॉर्टेंट है वितस्ता की लहर है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसे लगा लेंगे।
वितस्ता की लहरें नाटक में सिकंदर को कुटिल विजेता के रूप में चित्रित किया गया है। वितस्ता की लहरें में सिकंदर को कुटिल विजेता के रूप में चित्रित किया गया है। ठीक है, यहाँ तक पॉइंट समझ में आया भाई? कोई दिक्कत तो नहीं है, सब कुछ ठीक है, हर चीज समझ में आ रहा है? बताएं भाई, फटाफट बताते चलें, सब कुछ समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है, आइए पानी पीजिए, सांस लीजिए, फिर आ जाइए, बने रहिए, अंत तक बने रहिए, आपको बहुत ही मजेदार सेशन में मिलेगा। ठीक है, और ध्यान दें पूरे नाटक का निचोड़ इस क्लास में आपको मिल जाएगा, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं होगा। ठीक है, आगे ध्यान दें, अंजो दीदी, अंजो दीदी अश्क जी का मीन्स यूजीसी नेट के सिलेबस में लगा हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ध्यान देंगे। ठीक है, नेट में क्लियर है, नेट में। ठीक है, अश्क जी, अश्क जी कहने का मतलब क्या है, पूरा नाम क्या है भाई? तो उपेंद्र नाथ अश्क, उपनाम क्या है? अश्क। तो अंजो दीदी अश्क जी का सर्वाधिक प्रौढ़ नाटक है। ठीक है, ये छोटा बेटा नहीं है भाई, छठा बेटा है। क्या है? छठा बेटा नाटक में अश्क जी ने पिता पुत्र के बदलते हुए संबंध को चित्रित किया है। कहने का मतलब ये है, छठा बेटा कहने का मतलब क्या, पहले के जमाने में आप अभी भी देख लें तो जिसके चार पांच पुत्र हैं वो पूरा परिवार उनके माँ बाप जिला रहे हैं, लेकिन आज एक बेटा जो है या सभी बेटे में अपने पिता के वो नहीं जिला पा रहे हैं। तो इसी मानवीय मूल्य को बदलते हुए चित्र को दिखाया गया है, मीन्स छठा बेटा। ठीक है, इस नाटक में अश्क जी ने पिता पुत्र के बदलते हुए संबंधों को चित्रित किया है। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें, अमृतलाल नागर, अमृतलाल नागर का एक नाटक है चढ़त न दूजो रंग। अमृतलाल नागर का नाटक है चढ़त न दूजो रंग, जो कि उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में आया। यह सूरदास के जीवन पर आधारित है। क्या है भाई? चढ़त न दूजो रंग किसका है? अमृतलाल नागर के। किसके जीवन पर है? तो सूरदास के जीवन पर है। क्लियर है? ठीक है। भगवती चरण वर्मा, भगवती नहीं भाई भगवती, भगवती चरण वर्मा कृत रुपया तुम्हें खा गया। लो भाई, रुपया ही तुम्हें खा गया, क्या अच्छा नाटक है। नाटक में धन के सर्वस्व मानने वाले की दुर्दशा की चित्र, मतलब अब जो कहे कि पावर अति मनी is a power, बिल्कुल नहीं भाई, पैसा जो है नब्बे क्या नाइन्टी फाइव परसेंट जगहों पे काम करेगा, लेकिन पाँच परसेंट जगहों पे पैसा नहीं काम करेगा, आपकी मानवीय प्रतिष्ठा काम करेगी। ध्यान रखिएगा कि रुपया तुम्हें खा गया, इस नाटक में जो धन को सब कुछ मानते हैं उसकी दुर्दशा का एक, एक दिन दुर्दशा उसकी निश्चित है, उसका वर्णन किया गया है। क्लियर है? आगे ध्यान दें, वृंदावन लाल वर्मा का एक नाटक है सेनापति उदल, जो कि उन्नीस सौ नौ में आया। नाटक तत्कालीन से ब्रिटिश सरकार ने जब्त कर लिया। क्या भाई? सेनापति उदल, जो कि वृंदावन लाल वर्मा उन्नीस सौ नौ में आया, तत्कालीन अंग्रेजी सरकार ने इसे जब्त कर लिया। क्लियर है? ठीक है, आइए आगे चलते हैं। आगे क्या है भाई, ध्यान दें, डॉक्टर डॉक्टर एक नाटक का नाम है, इसके लेखक कौन है? विष्णु प्रभाकर का एक सशक्त मनोवैज्ञानिक और सामाजिक नाटक है। डॉक्टर जो है एक मनोवैज्ञानिक और सामाजिक नाटक है। आगे ध्यान दें, भीष्म साहनी, भीष्म साहनी का नाटक क्या है? रंग दे बसंती चोला। रंग दे बसंती चोला में जलियांवाला बाग, बंग नहीं, जलियांवाला बाग हत्याकांड के जो क्रूर नायक कर्नल कौन था? कर्नल डायर, और शहीद कौन था भाई? ऊधम सिंह के माध्यम से साम्राज्यवाद और राष्ट्रीय स्वतंत्र भावना की टकराहट का चित्रण किया गया है। और कबीरा खड़ा बाजार में कबीर के निर्भीकता का चित्रण किया गया है। कहने का मतलब भीष्म साहनी का जो रंग दे बसंती चोला नाटक है, इसमें जलिया वाले बाग का प्रसंग है। इसमें क्रूर जनरल जो नायक है कर्नल डायर और ऊधम सिंह के माध्यम से साम्राज्यवाद और राष्ट्रीय स्वतंत्र, साम्राज्यवाद का प्रतीक कौन है? कर्नल जो है जनरल डायर है, और राष्ट्रीय स्वतंत्रता का प्रतीक कौन है भाई? तो ऊधम सिंह है। इसका चित्रण किया गया है। और एक और नाटक क्या है? कबीरा खड़ा, क्या है? कबीरा खड़ा बाजार में, इसमें कबीर के निर्भीकता का, अक्खड़पन का, फक्कड़पन का जो कह लें, उसका चित्रण किया गया है। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। फादिर, फादिर कामिल बुलके, फादिर कामिल बुलके ने मातरलिंक के प्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड, ब्लू बर्ड का हिंदी रूपांतर नील पंछी नाम से किया है भाई। जाहिर सी बात है, ब्लू बर्ड, ब्लू मिस नीला, बर्ड मिस पक्षी, नीला पक्षी। फिर से देखें, फादिर कामिल बुलके ने मातरलिंक के प्रसिद्ध नाटक ब्लू बर्ड का हिंदी रूपांतर नील पंछी नाम से किया। कौन किया भाई? तो का फादिर कामिल बुलके ने। क्लियर है? आगे ध्यान दें। रामेश्वर प्रेम, रामेश्वर प्रेम ने बेन जॉनसन के हास्य नाटक, बेन जॉनसन के हास्य नाटक दी फॉक्स या वालपनी, दी फॉक्स या वालपनी का हिंदी रूपांतर लोमड़ वेश नाम से किया। किस नाम से भाई? तो लोमड़ वेश। किसने? रामेश्वर प्रेम। क्लियर है? आगे ध्यान दें, अगले पॉइंट पर आइए। अगला पॉइंट क्या कहता है भाई? प्रतिभा, प्रतिभा अग्रवाल की बात हो रही है। प्रतिभा अग्रवाल ने प्रेमचंद के गोदान, क्या भाई? प्रेमचंद के गोदान, ध्यान देंगे गोदान उपन्यास है, और अमृतलाल नागर के उपन्यास सुहाग के नुपुर, क्या है? सुहाग के नुपुर का सफल रूपांतरण किया है। मीन्स प्रेमचंद के गोदान चंद्र नहीं, चंद होता है। प्रेमचंद के उपन्यास गोदान का अमृतलाल नागर के उपन्यास सुहाग के सुहाग के नुपुर का प्रतिभा अग्रवाल ने सफल नाट्य रूपांतरण इसका किया है। ठीक है, आगे हैं गिरीश रस्तोगी। गिरीश रस्तोगी ने श्रीलाल शुक्ल के उपन्यास राग दरबारी, क्या है? श्रीलाल शुक्ल के उपन्यास राग दरबारी का नाट्य रूपांतरण रंगनाथ की वापसी नाम से उन्नीस सौ बयासी नाम से करके अच्छी ख्याति अर्जित की है। ध्यान दें फिर से, गिरीश रस्तोगी ने श्रीलाल शुक्ल का जो उपन्यास है राग दरबारी, उसका नाट्य रूपांतरण किया। कब किया? उन्नीस सौ बयासी, नाइनटीन एटी टू में। कब की, किस नाम से किया भाई? तो रंगनाथ की वापसी नाम से किया है। क्लियर है? ठीक है, आगे ध्यान दें। और करके अच्छी ख्याति भी प्राप्त कर ली है। क्लियर है? आगे। और हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यास बाणभट्ट की आत्मकथा का सुंदर रूपांतरण प्रस्तुत किया। इन्होंने असुरक्षित, किन्होंने भाई? गिरीश रस्तोगी ने असुरक्षित उन्नीस सौ बयासी और मुझे मत मारो नामक मौलिक नाटकों की रचना की। दोनों लोगों के हजारी प्रसाद द्विवेदी के बाणभट्ट की आत्मकथा और श्रीलाल शुक्ल की राग दरबारी का नाट्य रूपांतरण करने के बाद दो मौलिक नाटक असुरक्षित और मुझे मत मारो, दो मौलिक नाटक की भी रचना की। किसने भाई? तो गिरीश रस्तोगी ने। ध्यान में रखिएगा। क्लियर है? आगे ध्यान दें। काशीनाथ सिंह, काशीनाथ सिंह का नाटक है घुवास, जो कि उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में बुद्धिजीवी वर्ग की संत्रस्त मानसिकता को व्यक्त किया गया है। बुद्धिजीवी वर्ग की संत्रस्त मानसिकता को व्यक्त किया गया है। ठीक है, ओके, आइए अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट क्या है भाई, जरा इसे ध्यान दीजिए कि भारतेंदु कृत अंधेर नगरी, अंधेर नगरी जानते हैं, ठीक है, के अनुकरण पर पंडित विजय दत्त त्रिपाठी ने महा अंधेर नगरी तथा देवी दत्त शर्मा ने अति अंधेर नगरी नामक नाटक की रचना की। मीन्स भारतेंदु कृत जो अंधेर नगरी है, इसके अनुकरण पर पंडित विजयादत्त त्रिपाठी ने, विजयादत्त त्रिपाठी ने महा अंधेर, ध्यान दीजिए विजयादत्त त्रिपाठी साहब ने क्या किया है, तो महा अंधेर, और शर्मा साहब ने क्या किया, मतलब देवीदत्त शर्मा ने अति अंधेर नगरी नामक नाटक की रचना की है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट इस पॉइंट को, बहुत कंफ्यूज हो सकता है यहाँ पर। ठीक है, आगे ध्यान दें। भुवनेश्वर प्रसाद के लघु नाटक असर नहीं ऊसर है। क्या है भाई? ऊसर है। भुवनेश्वर प्रसाद का एक लघु छोटा नाटक ऊसर है, जो कि हंस पत्रिका में उन्नीस सौ अड़तीस, नाइनटीन थर्टी एट में प्रकाशित हुआ। इस नाटक में क्या है, आधुनिकता बोध का आरंभ स्वीकार किया गया है। मीन्स लघु नाटक जो ऊसर है भुवनेश्वर प्रसाद का, इसमें आधुनिक आधुनिकता बोध का आरंभ स्वीकार किया गया है। ठीक है, और दूसरे, दूसरे लघु नाटक तांबे के कीड़े, तांबे के कीड़े उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी, क्या भाई, तांबे के कीड़े उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को डॉक्टर मदान ने आधुनिकता बोध का दस्तावेज कहा है। क्या कहा भाई? तो आधुनिकता बोध का इसे दस्तावेज कहा है। कौन? इंद्रनाथ मदान ने। क्लियर है? ओके, ठीक है, आइए अगले पॉइंट पर। ठीक है, तो दोस्तों आज बस यहीं तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। उम्मीद करते हैं आपको ये पूरा सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा और एक तरह से एक नाटक का एक निचोड़ है, इस पे कुछ और होगा जो कि अगले क्लास में आपको बता देंगे हम। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। सब कुछ बढ़िया तो है, ठीक तो लगा, अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। ठीक है, एक बार फिर से आप सभी का CUET INDIA पर हार्दिक स्वागत है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।